हे दोस्तों, Sreeparna Sree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना बहुत इंपॉर्टेंट और ख़ास होने वाली है लड़का लड़की सबके लिए, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी कि पार्टनर अगर पहले जैसा प्यार नहीं करते हैं तो क्यों नहीं करते हैं और क्या वो कारण है और क्या वो सल्यूशन है जिससे कि आप पहले जैसा प्यार फिर से वापस पा सकते हो। तो लड़का लड़की सबके लिए समान कारगर है, चाहे आपकी बॉयफ्रेंड हो, गर्लफ्रेंड हो, पति हो, पत्नी हो, सबके लिए ये उपयोगी वीडियो है। तो ज़रा ध्यान से सारे पॉइंट्स को अच्छे से सुन लीजिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा क्यों पहले ज़्यादा प्यार करते थे, अभी बिल्कुल भी प्यार नहीं कर रहे हैं या फिर कम प्यार कर रहे हैं, और कैसे आप ये वाला सिचुएशन जो है इसको रिकवर करके फिर से वो पहले जैसा प्यार, वो नयापन फिर से वापस ला सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर चैनल में पहली बार आ रहे हो तो Sreeparna Sree चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा के ऑल ऑप्शन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। और अगर मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात आप कर सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, मैं पहले आपको कुछ रीजंस बताऊंगी जिसके कारण पार्टनर की जो प्यार है आपके प्रति वो कम हो गया है, ठीक है। तो अगर आपको रीज़न समझ में आ जाएगा फिर सॉल्यूशन आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा और सॉल्यूशन आपको बहुत ही इजी लगेगा। पहले चलिए जान लेते हैं क्या क्या वो कारण है जिसके कारण आपकी जो है रिलेशन में पहले जैसा प्यार नहीं रहा है। तो फर्स्ट कारण क्या है? फर्स्ट जो कारण ये है दोस्तों, आप लोग बहुत ज़्यादा बातें कर चुके होंगे। अब बहुत ज़्यादा बातों में बहुत कुछ आता है, जैसे आप लोग फ्यूचर प्लानिंग भी कर चुके होंगे, आप लोग सारे प्यार भरे बातें भी कर चुके होंगे, आप लोग बचपन की बातें भी कर चुके होंगे, मतलब कि सारी बातें आप कर ही चुके होंगे। मतलब एक दूसरे के बारे में जानने के लिए कुछ नया बचा ही नहीं है, ठीक है। अपने सारे फ्रेंड्स, अपने सारे फैमिली, सबके बारे में आप बात कर चुके हो। तो इस कारण से आपका जो प्यार है ना पहला जैसा नहीं रहता है, क्योंकि देखिए शुरू शुरू में प्यार में क्यूरियोसिटी होती है, ठीक है। तो अगर आप लोग बहुत से बातें कर चुके होंगे और अपने बारे में सब कुछ उनको बता दिए होंगे और उनके बारे में सब कुछ आप जान चुके होंगे, तो वो वाला जो क्यूरियोसिटी है वो नहीं रहता है। तो वैसे करके धीरे धीरे आप दोनों में जो है प्यार भी कम होने लगता है। तो ये गए दोस्तों पहला कारण। पहले मैं सारे कारण बताऊंगी फिर ही मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगी, ठीक है। दूसरे कारण में आ जाते हैं। दूसरा जो कारण है यह है दोस्तों बहुत ज़्यादा झगड़ा होना। अब झगड़ा किस कारण से होता है? झगड़ा होता है अगर मान लीजिए आप जो चाहते हो आपके मन मुताबिक सामने वाला नहीं करते हैं, कुछ भी चीज़ आप जैसा चाहते हो सामने वाला उसका ऑपोजिट करते हैं, फिर आप जैसा चाहते हो सामने वाला वैसा नहीं करते, ठीक है। सेम वे में वो जैसा चाहते हैं आप वैसा नहीं करते हो, इस कारण से झगड़ा होता है। और अगर बहुत ज़्यादा झगड़ा होगा तो भी रिलेशनशिप ख़राब हो जाएगा, प्यार वहाँ पे कम हो जाएगा। और इसका रीज़न भी है क्योंकि झगड़े के टाइम हमारे ब्रेन से कॉर्टिसल जो स्ट्रेस हार्मोन है वो रिलीज़ होता है और वो हार्मोन जब ज़्यादा हावी हो जाता है तो लोग डिप्रेशन का शिकार भी हो जाते हैं, ठीक है। तो झगड़े के कारण भी बहुत ज़्यादा प्यार ख़राब हो जाता है। ये गए दोस्तों दूसरे कारण। तीसरे कारण में आ जाते हैं। तो तीसरा जो कारण है दोस्तों ये है कि आप बिल्कुल भी उनकी जो बात है वो नहीं मानते हो। मतलब आप ऐसा सोचते हो कि मैं जो चाहता हूँ या फिर मैं जो चाहती हूँ मैं वैसा ही करूँगी या फिर मैं वैसा ही करूँगा, सामने वाला जो भी कहे उससे मुझे कुछ मतलब नहीं है। मतलब आप बिल्कुल भी उनकी कोई भी बात नहीं मानते हो। एक दो बात ना मानना तो सही है, लेकिन अगर वो कुछ भी कह रहे हैं आप उल्टा कर रहे हो तो यहाँ पे भी प्यार कम हो जाता है, ठीक है। तो ये गए दोस्तों तीसरे कारण, बिल्कुल भी बात ना मानना। चौथे कारण में आ जाते हैं। चौथा जो कारण है ये दोस्तों तीसरे कारण के ठीक ऑपोजिट है। जैसे कि तीसरे कारण में है कि आप सामने वाले की बिल्कुल भी बात नहीं मानते हो, तो चौथा कारण ये है कि आप सामने वाले की सारी बातें मानते हो, ठीक है। तो ये सुन के आपको थोड़ा अजीब लग रहा है कि बात मानूं तो भी मुश्किल, बात ना मानूं तो भी मुश्किल। जी हाँ, यहाँ पे मैं सारे वर्ड का इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसको हमेशा याद रखना। सारी बात मतलब सब कुछ आप मानते हो या फिर आप कुछ भी नहीं मानते हो, ये आपको नहीं करना चाहिए। आपको एक बैलेंस में मानना या ना मानना चाहिए। मतलब क्या वो अगर दस बातें करते हैं उसमें सात मानो तीन नहीं मानो, ठीक है। इस तरह से एक बैलेंस क्रिएट करके आपको बातें जो है उनकी सुननी चाहिए, माननी चाहिए। अगर आप कुछ भी बातें नहीं मानोगे तो भी रिलेशनशिप ख़राब होगा, अगर आप सारी बातें मानोगे तो वो आपके साथ नौकर की तरह ट्रीट करेगा, रिलेशनशिप इससे भी ख़राब होगा, ठीक है। तो आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, पाँच नंबर पॉइंट। पाँच नंबर पॉइंट क्या है? पाँच नंबर पॉइंट ये है दोस्तों कि आपको प्यार जताने में शर्म आता है। ये बहुत बड़ी रीज़न है दोस्तों, सुनने में ये आपके लिए बहुत फनी लग रहा होगा, छोटा पॉइंट लग रहा होगा, लेकिन यही सबसे बड़ी पॉइंट है कि आप प्यार जताने में झिझक महसूस करते हो, आप प्यार जताने में शर्म महसूस करते हो कि नहीं ऐसे करूँगी या फिर ऐसे करूँगा वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में, या फिर मैं ऐसा करूँगा तो मेरा वैल्यू जो है वो कम हो जाएँगे। तो आप क्या करते हो, आप प्यार जताने में बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हो। हालांकि कोई कोई प्यार जताने में कंजूसी नहीं करते हैं, प्यार बता देते हैं, जैसे कि मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए ये कर दूँगा, वो कर दूँगा, ये वो फलाना फलाना, तो बताने में वो लोग कंजूसी नहीं करते हैं, लेकिन जताने में करते हैं। मतलब कि उनके लिए कुछ खरीद के लाना, मान लो आपका मन हो रहा है कि आज मैं फूल लेके जाऊँ उनके लिए, लेकिन आपको शर्म आ रहा है कि ये कैसे बच्चों वाली हरकत होगी, ठीक है। या फिर आप उनको कुछ सरप्राइज़ गिफ्ट देना चाहते हो, इससे भी प्यार जताया जा सकता है, लेकिन आपको शर्म आ रहा है कि नहीं ऐसा करूँगा तो वो क्या सोचेगी मेरे बारे में, क्या समझेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप जो प्यार जताने में कंजूसी करते हो ना, तो वो बहुत भयानक रूप ले लेता है, क्योंकि इंसान का नेचर ही है वो हमेशा प्यार चाहते हैं सामने वाले से, और सामने वाला अगर प्यार जताने में कंजूसी करेगा तो रिलेशनशिप ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाएगा। तो यही मेन पांच कारण है जिसके कारण प्यार जो है, रिलेशनशिप जो है, जो वो पहले जैसा नहीं रहता है, पार्टनर पहले जैसा प्यार नहीं करते हैं। अब चलिए फटाफट से मैं इसका सॉल्यूशन बता देती हूँ, ठीक है। कारण के अकॉर्डिंग ही सॉल्यूशन बताते जाऊंगी, जल्दी से सुन लीजिए, चाहो तो नोट भी कर सकते हो। पहला जो है, बहुत बातें कर चुके होंगे तो आपको क्या करना है, कुछ कुछ बातें जमा रखिए, कुछ कुछ बातें मत बताइए, बाद में बताने के लिए रखिए, ठीक है। चाहे कुछ दोस्त के साथ कुछ हुआ है या फिर ऑफिस में कुछ हुआ है, आके तुरंत सब कुछ बता मत दीजिए, कुछ रखिए भी कि तुम्हें ना वो बात बताना मैं भूल गया, ऐसा करके शुरू करो, कुछ नया बताओ, ठीक है। रोज़ ही एक टाइप की बात करोगे तो सामने वाला ऑटोमेटिकली बोर हो जाएगा। और जो न्यू लवर सुन रहे हो उनके लिए भी बहुत कारगर होगा ये पॉइंट। जब बातें कर रहे हो थोड़ा सा कम बात करो और बातें थोड़ा सा रखो बाद में करने के लिए। एकदम से सारे बातें मत कर लो कि बाद में जाके एक दूसरे के मुंह ताकते रहो, मतलब बात ही ना बचे कुछ, ठीक है। तो बातें थोड़ा सा रखो बात के लिए। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट में। दूसरा क्या है, बहुत झगड़ा होता है तो हमेशा कोशिश करो झगड़े को अवॉइड करने का, ठीक है। एक दो टाइम थोड़ी सी छोटी मोटी बात पे हो जाता है, वो अलग बात है, लेकिन हमेशा झगड़ा, हमेशा मनमुटाव, हमेशा जो है नाराज़गी, इससे थोड़ा सा दूर रहने की कोशिश करो। इससे भी आपका जो प्यार है वो अच्छा रहेगा, आपका जो रिलेशनशिप है वो हेल्दी रहेगा। तीन नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, ये है आप बिल्कुल उनकी बात नहीं मानते, जैसा कि मैंने पहले कहा कि सारे बातें अगर नहीं मानोगे तो वो आपसे ऊब जाएंगे। तो कुछ कुछ बातें उनकी जो दिल की जो बात है वो रखने की भी कोशिश करो। अगर वो कुछ बोल रहा है तो उसको मानने की भी कोशिश करो। ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट मानो, एटलीस्ट फिफ्टी या सेवेंटी परसेंट तो मान ही सकते हो कि वो आपके लवर, ये सोच के कम से कम सेवेंटी परसेंट बात आपको माननी चाहिए, ठीक है। चौथा पॉइंट क्या है कि आप उनकी सारे बातें मानते हो तो ये भी मत करो, कुछ कुछ बातें आप मत मानो। जैसे सेवेंटी परसेंट मानते हो तो थर्टी परसेंट रखो, ना करो, थोड़ा सा ना करोगे तो आपकी वैल्यू रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में आता है कि आपको प्यार जताने में शर्म आता है, तो इसको बिल्कुल भी मत करो। अगर प्यार दिल में आ रहा है, उसके प्रति कुछ करने की आपको मन कर रहा है तो ज़रूर उसको करो, प्यार जताओ, प्यार दिखाओ। इससे आप दोनों का रिलेशनशिप ही अच्छा बनेगा और प्यार और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मजबूत होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करना, लाइक करना, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर देना। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो Sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा के ऑल ऑप्शन ज़रूर प्रेस कर लेना, जिसकी मैं बताई डायरेक्ट कॉल करनी चाहती हो तो कॉल मी फॉर ऐप से मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।